हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते होंगे अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को सारणिक के बारे में, जिसको इंग्लिश में कहते हैं डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट के बारे में कुछ बताना चाह रहा हूँ। डिटर्मिनेंट को जो पीसी लाप्लास ने सत्रह सौ उनचास और अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में इसको बताया था। दोस्तों, <clears throat> ये जो डिटर्मिनेंट होता है ये दो लाइनों के बीच में होता है। ये ऐसे ही दो ऊर्ध्वाधर लाइनें होती हैं। यहाँ पर क्या होता है कि जैसे इसको लिखना होता है तो दोस्तों, जैसे ये दिया हुआ है, मान लिया जैसे मैंने ए बराबर दो लाइनों के बीच में इसमें नंबर करके ऐसे रख देता हूँ। अब जैसे A one B one C one ऐसे, तो अगर जो तीन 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 उसमें तीन तीन है तो थ्री क्रॉस थ्री हो जाएगा। अब दोस्तों इसे पढ़ेंगे क्या, ए का सारणिक, या फिर इसे लिखेंगे कैसे, determinant of A, D E T और फिर ए। इसका जो इस्तेमाल होता है दोस्तों, इंजीनियरिंग विज्ञान, अर्थशास्त्र, सामाजिक विज्ञान इत्यादि में उसका उपयोग होता है। दोस्तों अगर जो हम इसे ऐसे लिखते हैं तो फिर <clears throat> जैसे मान लो इसको यहाँ पर इस तरीके का क्या मतलब है, जैसे मान लो ए वन वन है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये पहली दोस्तों इस, इस पूरे को, इस पूरे को दोस्तों पंक्ति कहते हैं, इंग्लिश में रो कहते हैं, इस पूरे को रो कहते हैं। दोस्तों इस पूरे को कॉलम यानी कि स्तंभ कहते हैं, स्तंभ कहते हैं और इंग्लिश में कॉलम कहते हैं। तो इसको कॉलम कहते हैं, इसको पंक्ति कहते हैं यानी रो कहते हैं। तो इसे कॉलम, इसे रो। तो दोस्तों ए वन वन का मतलब क्या हुआ कि पहला स्तंभ पहली पंक्ति। अब ए टू वन का मतलब दूसरा, दूसरा रो पहली पंक्ति, तीसरा रो पहली पंक्ति। इस प्रकार से हम इसे देखते हैं कि इसमें तीन रो और तीन कॉलम है, इसलिए हम इसे थ्री क्रॉस थ्री में कहते हैं कि ये थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, <clears throat> डिटर्मिनेंट है। कहते हैं कि ये थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट है।
दोस्तों, अगर जो हम सारणिक के गुणधर्म की बात करें तो इसमें कुछ गुणधर्म होते हैं जिनके आधार पर हम क्वेश्चन लगाते हैं। जैसे इसमें दिया है, किसी सारणिक का, किसी सारणिक का मान इसके स्तंभों और पंक्तियों को परस्पर बदल देने पर अपवर्तित रहता है। किसी सारणिक का मान इसकी पंक्तियों और स्तंभों के परस्पर परिवर्तित कर देने पर अपवर्तित रहता है। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे देख रहे हैं दोस्तों, हमने एक एग्जाम्पल लिया है, ये दिया हुआ है, इसको हम आपस में बदल दे रहे हैं। जैसे दोस्तों ये आप लोग देखिएगा कि ये रो था, यहाँ पर ये कॉलम बन चुका है, तो हमने इसको इस फॉर्म में लिख दिया तो इसका जो मान होगा वो अपरिवर्तित रहेगा, यानी जिस जितना मान इसका आएगा उतना ही मान इसका आएगा। तो ये थी पहली प्रॉपर्टी कि अगर जो रो को कॉलम बना दिया जाए और कॉलम को रो यानी पंक्ति को स्तंभ, स्तंभ को पंक्ति बना दिया जाए तो उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं रहता है। अगर जो <clears throat> उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं रहता है, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं डी टी ए, या फिर इसे डैश में कह करके ऐसे लिख सकते हैं, जहां ए का मतलब होता है परिवर्त, ए का मतलब होता है परिवर्त, या फिर हम इसे अगर सिंबल में दिखाना चाहें तो सी आई, सी आर या सी, सी वन। अब जैसे एग्जाम्पल में मैंने, अ, जो है आर वन को लिया था तो आर वन को सी वन दिखा दिया, तो हम यहाँ पर अगर जो लिखना चाहें तो ये देखेंगे R one this imply C one. तो दोस्तों ऐसे में हम बदल सकते हैं और इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तो ये थी पहली प्रॉपर्टी। दूसरी प्रॉपर्टी, दूसरा गुणधर्म, यदि, यदि एक सारणिक में दो पंक्तियां या दो स्तंभ को परस्पर बदल दिया जाए, बदल दिया जाता है तो उनका चिन्ह परिवर्तित हो जा रहा है। अब इसमें दोस्तों दो पंक्तियों की बात हुई थी, अभी एक पंक्ति की बात मैंने किया तो एक पंक्ति को बदलने पर इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, लेकिन अगर जो हम दो को बदल देते हैं, जैसे दोस्तों आप सबने देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे मैं एक लिया हूँ तो जैसे लिखा है A one, A one B one C one और ये A two B two C two. अब इसमें आप लोग देखेंगे कि ये जो ये था इसको मैं उठा के यहाँ नीचे कर दिया, इसको उठा के नीचे कर दिया, यानी दो पंक्तियों को आपस में बदल दिया जाए या दो स्तंभों को। तो देख रहे हैं कि इसमें बदलने जैसे, यानी इसको उठा के ऊपर कर दिया गया और इसको उठा के नीचे कर दिया गया। तो ऐसे में क्या होता है कि दो पंक्ति और या फिर दो स्तंभ अगर जो आपस में बदलते हैं तो उनके आगे चिन्ह लग जाता है, मतलब कि वो जो वैल्यू आएगी वो निगेटिव में आएगी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यदि दो सारणिक है, यदि कोई सारणिक है उसमें दो पंक्तियों को आपस में बदल दिया जाए या दो स्तंभों को आपस में बदल दिया जाए तो उनका जो मान आएगा वो ऋणात्मक आएगा। दोस्तों जैसे हमने उसको बदला तो हम उसके लिए जो सिंबल इस्तेमाल करेंगे सी I dash C J या R R I R J. इसका मतलब क्या हुआ कि हम अगर जो एग्जाम्पल में ले तो हम ऐसे कह सकते हैं कि R one this imply R three, यानी आर वन को आर थ्री के जगह पर या आर या आर थ्री को आर वन के जगह पे बदल दे सकते हैं। तो इस प्रकार से हम उसके सिंबल को इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर तीसरा गुणधर्म है कि यदि एक सारणिक की कोई दो पंक्तियां स्तंभ समान है या सभी अवयव उनके समान है तो सारणिक का जो मान होता है वो जीरो होता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या है कि दो समान है, देख रहे हैं, ये देखिए और ये देखिए, ये देखो दो पंक्ति क्या है आपस में समान है। तो अब अगर जो दो समान हैं तो समान होने के टर्म क्या आएगा कि ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ऐसे केस में जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर हमेशा जीरो आएगा। तो कोई दो पंक्ति या कोई दो स्तंभ अगर जो समान है तो उनका मान जीरो ही आएगा। अब दोस्तों प्रॉपर्टी नंबर हम चार को देखेंगे। जैसे दिया है यदि यदि एक सारणिक के किसी एक पंक्ति अथवा स्तंभ के प्रत्येक अवयव को एक अचर के से गुणा किया जाए तो उसका मान के से गुणित हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे समझने वाली क्या बात है कि अगर जो हम के से गुणा भी कर सकते हैं और के को कॉमन भी ले सकते हैं, यानी अगर जो ये हमारा सारणिक है तो हम किस इसमें किसी से गुणा भी कर सकते हैं और उसको कॉमन भी ले सकते हैं।
अगर जो हम ऐसा करते हैं तो उसके मान में केवल गुणित मान हो जाएगा, मतलब कि उसका मान मल्टीपल हो जाएगा। तो दो से गुणा करेंगे चार में तो वो चार हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यानी इसकी वैल्यू जो है, जैसे यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर के से यहाँ पर एक एप्लीकेशन दिया कि R one this imply K R one, यानी मैं आर वन पंक्ति में के से गुणा करना था तो देखिए ये ऐसे हो गया, और यहाँ पर इसे मैं कॉमन भी ले लिया। तो दोस्तों हम इसी डिटर्मिनेंट को तीन प्रकार से लिख सकते हैं जिससे इनके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब यहाँ से या तो कॉमन ले लो, सीधा देखिए हमने यहाँ से कॉमन ले लिया के को, यहाँ से लिख दिया, या फिर सी से के से गुणा करा दिया। तो चाहे हम गुणा कराएं, चाहे कॉमन ले, चाहे मल्टीप्लाई करें, चाहे उनका रेशियो हो, ये चार बातें होंगी हम यहाँ पर कर सकते हैं। कॉमन भी ले सकते हैं, गुणा भी करवा सकते हैं। अगर जो दोनों समान है तो, तो जीरो ही हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये बातें निकल कर आई कि हम इस के से गुणा भी करा सकते हैं और इसी के को बाहर कॉमन भी ले सकते हैं। दोस्तों प्रॉपर्टी नंबर पाँच ये कह रहा है कि यदि एक सारणी को कि एक पंक्ति या स्तंभ के कुछ या सभी अवयव दो या दो से अधिक पदों का योग के रूप में व्यक्त हो तो सारणिक को दो या दो से अधिक योगफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इसका सीधा मतलब है कि जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया कि इसमें देखिए आप लोग कि कोई एक पंक्ति हो या कोई एक स्तंभ हो, ऐसे कोई जोड़े में हो, तो हम उसे क्या करेंगे, उसे अलग कर सकते हैं। डिटर्मिनेंट ये कहता है कि इसको अगर जो आप अलग करके भी जोड़ेंगे तो इनका जो मान है वो परिवर्तित नहीं होगा। अब देखिए जैसे यहाँ पर a plus A plus K one था, A two plus K two था, A three plus K three K three था, तो हमने क्या किया, सारे को अलग कर दिया। यानी इसको इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है, बीच में प्लस लगा के, तो उनके मान में जो है कोई परिवर्तन नहीं होगा। योग था तो रोको, अब ऐसे मान लो दिया है तो इसे हम एक में भी लिख सकते हैं, मान लो दो डिटर्मिनेंट दिया तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये प्रॉपर्टी एक दूसरे के इनवर्स होती है, एक दूसरे का उल्टा होता है। अब हम छठवीं प्रॉपर्टी की बात करेंगे। ये कहता है कि यदि एक डिटर यदि एक सारणिक किसी पंक्ति या स्तंभ के प्रत्येक अवयव में दूसरी पंक्ति या स्तंभ के अवयव से समान गुणा गुणजों को जोड़ दिया जाता है तो सारणिक का मान वही रहता है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे अगर जो दिया है आर आई है और उसमें के टू को मैंने जोड़ दिया, यानी एग्जाम्पल में लेते हैं दोस्तों, आर वन पंक्ति है उसमें दो से गुणा किसी के वैल्यू से गुणा करके और हम are to को जोड़ सकते हैं, यानी दो पंक्तियों को आर वन और are to को हम जोड़ सकते हैं, चाहे गुणा करा के जोड़ दें और चाहे भाग करा कर जोड़ दें। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे यहाँ पर जो एप्लीकेशन दिया हुआ है कि R one this imply R one plus K R two, यानी इसका मतलब ये हुआ कि आर वन तो है, है ही, are to को भी आर वन में जोड़ेंगे हम, लेकिन कब जोड़ेंगे, के से गुणा करा के, यानी उसकी जो सारी वैल्यू होगी उन सारे में हम के से गुणा करा देंगे और गुणा कराने के बाद दोनों को जोड़ लिया जाएगा। अब दोस्तों चाहे वो पंक्ति हो और चाहे वो स्तंभ, स्तंभ रहेगा तो स्तंभ मान लो किसी में दो से गुणा करा दिया, तो अब इस प्रकार से हम इनको कर सकते हैं। दोस्तों इनको इस प्रकार से भी हम लिख सकते हैं, जैसे मान लो अब मुझे पहली पंक्ति को दूसरी पंक्ति से घटाना हुआ तो उसके लिए हम एप्लीकेशन क्या देंगे, C one this imply C, C one minus C two, C three this imply C three minus C two, C one this imply C one minus A two. मतलब मैं इस प्रकार से एप्लीकेशन दे सकता हूँ सारणिक में। अब ये सी वन क्या है, अभी मैंने बताया कि ये कॉलम है, प्रथम स्तंभ है। अब उसमें हम तीसरे स्तंभ से ए, ए किसी कांस्टेंट से गुणा करा के और घटा रहे हैं। तो हम इस पर उदाहरण पर हम बाद में चर्चा करेंगे। जितने इंपॉर्टेंट फार्मूले और इसके बेसिक्स थे वो मैं आप लोग को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होता है, क्लास नाइन्थ में आप लोगों ने इसको पढ़ा होगा कि एक बटा दो X one Y two minus Y three, X two Y three minus Y one, X three Y one minus Y two. मतलब इसका दोस्तों आपने कक्षा नौ में इसको पढ़ रखा होगा कि कोई तीन निर्देशांक देता था तो हम ऐसे करते थे, लेकिन क्लास बारह में आप लोग को इसको इस रूप में देखने को मिलेगा कि इस रूप में अगर जो दिया है और कहेगा त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करो, यानी तीन निर्देशांक दिया रहेगा और इस रूप में आपको सॉल्व करना रहेगा। और यहाँ पर कुछ बातें आप लोग को ध्यान देना है कि क्षेत्रफल का क्षेत्रफल एक धनात्मक राशि होती है, इसलिए सदैव <clears throat> सदियों एक सारणिक में निरपेक्ष मान लिया जाता है, यानी कि जो क्षेत्रफल होता है वो हमेशा धनात्मक आएगा और कभी भी इसका मान ऋणात्मक नहीं आएगा। दूसरी बात क्या है कि यदि क्षेत्रफल दिया हो तो गणना के समय धनात्मक या ऋणात्मक लिया जा सकता है। चाहे तो आप वैल्यू को धनात्मक ले लें और चाहे वैल्यू को आप ऋणात्मक ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। या फिर तीन बिंदुओं को, तीन बिंदु दिया है और संरेख दिखाना हो कि वो जो तीन बिंदु है एक ही रेखा पर हैं, तो इनको दिखाने के लिए त्रिभुज का क्षेत्रफल शून्य करना होगा। यदि हम इसके मान लेंगे शून्य, उसके बाद हम इसे सॉल्व करेंगे, यदि वैल्यू शून्य आती है तो हम मानेंगे कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो संरेख है। तो तीन बिंदुएं जो है एक रेखा में दी हुई हैं। अब दोस्तों आप लोग को एक उदाहरण उदाहरण के माध्यम समझाने का प्रयास है हमारा। दोस्तों आप लोग को कुछ डिटर्मिनेंट के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि आप लोग को इंटर में क्या क्या पढ़ना है। जैसे आप लोग को सारणिक के गुणधर्म को पढ़ना है, उपसारणिक को पढ़ना है जिसे माइनर कहते हैं, और सहखंडज को पढ़, पढ़ना है जिसे कोफैक्टर कहते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल पढ़ना है जिसे एरिया ऑफ ट्रायंगल कहते हैं, एक वर्ग अवयव को सहखंडज और व्युत्क्रम पढ़ना है यानी एडजॉइंट और इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स का पढ़ना है, और रैखिक रैखिक समीकरणों के निकाय को संतत और अस, असंगता, इसको भी आपको डिटर्मिनेंट चैप्टर में पढ़ना है। और एक अवयव के व्युत्क्रमों का प्रयोग कर दो अथवा तीन चार रैखिक समीकरणों को हल करना, इन सारे टॉपिक्स को आपको पढ़ना है। एक इस पर सारे वीडियो आप लोग को मिलेंगी धीरे धीरे करके। एक एग्जाम्पल मैं लेता हूं दोस्तों, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल ले लिया, दिया है कि डिटर्मिनेंट ये दिया है और कह रहा है इसका मान ज्ञात कीजिए। अब हमें इसका मान कैसे ज्ञात करेंगे दोस्तों, हम हम इस क्वेश्चन को पहले नोट तो ऐसे कर लिए। अब देखना दोस्तों, इसे मुझे खोलना है। जैसे मान लो मैं अब इसका विस्तार करना है, तो विस्तार हम कैसे करेंगे? विस्तार हम जैसे मैं एक को ले लिया, एक को ले लिया, अब इसी छोटे मैट्रिक्स में डिवाइड कर दीजिए। ऐसे कैसे करेंगे, एक को लिया तो इनको छिपा लो, अगर जो इनको इनको छिपा लो, इनको छोड़ दो, इनको आप लोग छोड़ दीजिए, तो आप लोग देखेंगे क्या कि तीन और एक और जीरो जीरो बच रहा है, तो यानी यहाँ पर क्या बचेगा, तीन जीरो एक जीरो। अब दोस्तों उसके बाद हमें क्या करना है, दो तो जैसे इसका विस्तार हमें करना है तो अगर जो हम इसे लेंगे तो इधर और इधर को छोड़ के इसे ले लेंगे, उसके बाद पहले प्लस उसके बाद माइनस, फिर दो ले लिया। अब मान लो इसे ले लिया तो इधर की लाइन इधर की लाइन छोड़ दिया, बचा का ये दोनों बच गए, तो हम यहाँ पर माइनस वन चार जीरो का जीरो ले लेते हैं। अब हम फिर प्लस लगाएंगे, जैसे यहाँ पर फोर दिया है, फोर लिया अगर जो तो इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे, इसे छोड़ दिया, इसे छोड़ दिया, बचा क्या ये चार, इन चार को ले लिया, minus one four three one. अब दोस्तों इसका तिरछा गुणा करा लेंगे हम, तीन में जीरो का गुणा करेंगे जीरो आएगा, लेकिन ऐसे अभी लिख लेते हैं। एक का तिरछा गुणा करेंगे, इसी प्रकार हम इसको करेंगे, माइनस वन का जीरो में माइनस फोर का जीरो में, फिर ये प्लस है, प्लस माइनस वन का वन में माइनस चार का तीन में। इसको करने के बाद दोस्तों यहाँ देख रहे हैं ये सारा का सारा जीरो आया है, तो जीरो का एक का गुणा करेंगे तो दोस्तों जीरो हो जाएगा। यहाँ भी देख रहे हैं दोस्तों ये दिया है दो एक कम एक जीरो या जीरो जीरो जीरो, यहाँ पे वैल्यू जीरो आ गया, जीरो का दो में गुणा करेंगे ये भी हो जाएगा जीरो, फिर प्लस हुआ, फिर उसके बाद एक एक कम एक, तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों माइनस वन और ये माइनस बारह आ गया, और इन दोनों को सॉल्व करने पर क्या आएगा बारह एक तेरह, तो तेरह चौक के बावन, इसकी जो वैल्यू आई वो फिफ्टी टू आ गई। कैसे दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं कि ये चार गुणे माइनस तेरह हो जाएगा और तेरह चौके बावन होता है। तो इस प्रकार से हम क्वेश्चन को लगाते हैं। कोई डाउट होगा तो आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में। कैसे लगा वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।